नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Good Morning India. प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi आज चक्रवाती तूफान yass से प्रभावित ओडिशा और पश्चिम बंगाल के विभिन्न इलाकों का दौरा करेंगे और दोनों ही राज्यों में इससे हुए नुकसान की समीक्षा भी करेंगे। प्रधानमंत्री सबसे पहले ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर पहुंचेंगे, जहां वो एक समीक्षा बैठक करेंगे। इसके बाद वो ओडिशा के बालासोर, भद्रक और पश्चिम बंगाल के पूर्वी मिदनापुर जिलों के प्रभावित इलाकों का हवाई दौरा करेंगे। दिल्ली लौटने से पहले पीएम पश्चिम बंगाल के कलाईकुंडा भारत के भगौड़े हीरा कारोबारी mehul choksi को डोमिनिका सरकार वापस एंटीगुआ बारबुडा भेजेगी। इस बीच डोमिनिका में मेहुल के वकील मार्च वेन ने बताया कि आज सुबह उनकी मेहुल से पुलिस स्टेशन में मुलाकात हुई। वकील के मुताबिक मेहुल ने आरोप लगाया है कि उसका अपहरण कर लिया गया है डोमिनिका में, साथ ही उसके साथ मारपीट भी की गई है। मामले में राहत के लिए अदालत में अपील दाखिल कर रहे हैं मेहुल के वकील। बता दें, मेहुल हाल ही में एंटीगुआ और बारबुडा से फरार हो गया था और उसके खिलाफ इंटरपोल के येलो नोटिस के मद्देनजर पड़ोसी डोमिनिका में गिरफ्तार किया गया था। एंटीगुआ की मीडिया में बुधवार को ये खबर आई। एंटीगुआ और बारबुडा के प्रधानमंत्री गैस्टन ब्राउनी ने कहा कि उन्होंने डोमिनिका को हीरा कारोबारी को सीधे भारत को सौंपने के लिए कहा है। वहीं मंगलवार रात को डोमिनिका में चौकसी की गिरफ्तारी की खबर आने के बाद ब्राउनी ने मीडिया से कहा था कि उन्होंने चौकसी को भारत को भेजने के संबंध में डोमिनिका के प्रशासन को निर्देश दिया है। Central board of secondary education और Indian certificate of secondary education ICSE board की बारहवीं की परीक्षाएं रद्द करने की याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। याचिका में परीक्षाओं को टालने की जगह सीधा रद्द करने की मांग की गई है। वहीं आज परीक्षा टालने को लेकर कांग्रेस का छात्र संगठन एनएसयूआई शिक्षा मंत्रालय के बाहर प्रदर्शन करेगा। सुप्रीम कोर्ट में दाखिल याचिका में कहा गया है कि वर्तमान स्थिति परीक्षा के आयोजन के हिसाब से सही नहीं है, लेकिन अगर परीक्षा को टाला गया तो परिणाम देर से आएंगे। इसका सीधा असर छात्रों के आगे की पढ़ाई पर पड़ेगा, इसीलिए परीक्षा रद्द कर देनी चाहिए। छात्रों को अंक देने का कोई तरीका निकाल लेना चाहिए जिससे जल्द से जल्द रिजल्ट घोषित हो सके। वहीं तीन सौ से ज्यादा छात्रों ने भारत के chief justice of Indian N V Ramana को परीक्षा के फिजिकल संचालन के प्रस्ताव को रद्द करने और पिछले साल की तरह एक वैकल्पिक मूल्यांकन योजना प्रदान करने के लिए एक पत्र लिखा है। हालांकि एमओई के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा है कि अब तक मिले फीडबैक के आधार पर आम सहमति ये है कि परीक्षा आयोजित की जानी चाहिए, जैसा कि शिक्षा मंत्री ने कहा है। एक जून तक बारहवीं की परीक्षा को लेकर अंतिम फैसले की घोषणा कर दी जाएगी।
कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए दिल्ली सरकार ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। दिल्ली सरकार की ओर से ऐलान किया गया है कि तीसरी लहर के बच्चों के ज्यादा प्रभावित होने की संभावना है। ऐसे में एक स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा। साथ ही यह आंकलन भी किया गया है कि दिल्ली में तीसरी लहर के दौरान करीब चालीस हजार बेड्स की जरूरत पड़ सकती है। इसी सिलसिले में दिल्ली सरकार ने तीसरी लहर के एक्शन प्लान को ध्यान में रखते हुए दो अलग-अलग समितियों का गठन किया है। पहली कमेटी जिसका गठन किया गया है, इसमें आठ सदस्य होंगे और खास तौर पर बच्चों पर कोरोना के तीसरे लहर के प्रभाव को ध्यान में रखते हुए तैयारियां करेंगे। इस कमेटी की अध्यक्षता कोरोना मामलों के नोडल अधिकारी आईएएस सत्य गोपाल करेंगे। इसके अलावा कमेटी में स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव, शिशु रोग विशेषज्ञ और कई बड़े अस्पताल के मेडिकल डायरेक्टर और मेडिकल सुपरिटेंडेंट बतौर एक्सपर्ट शामिल होंगे। कोरोना संक्रमण की वजह से स्कूल कॉलेजों में ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है। इसी तर्ज पर अब उत्तर प्रदेश के मदरसों में भी ऑनलाइन पढ़ाई कराई जाएगी। कोरोना के चलते यूपी मदरसा शिक्षा परिषद ने मदरसों में ऑनलाइन पढ़ाई कराने की मंजूरी मांगी थी, जिसे सरकार ने मंजूर कर लिया है। इसके बाद अब बड़े छात्रों की ऑनलाइन पढ़ाई शुरू हो जाएगी। गुरुवार को यूपी सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी ने बाकी दूसरे शिक्षा बोर्ड की तरह ही मदरसा शिक्षा परिषद के अधीन चल रहे मदरसों में ऑनलाइन पढ़ाई कराने की मंजूरी दे दी है। इसके बाद मदरसों में कामिल फाजिल की पढ़ाई कर रहे छात्रों की ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो जाएंगी। Good Morning India में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.